अस्सलाम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज है फ्राइडे और फ्राइडे को आपको पता है कि बिज़ी दिन होता है क्योंकि सारे काम लाइक जुम्मे की तैयारी आपने करनी होती है। मैंने बच्चों को सबकी कोशिश होती है कि फ्राइडे वाले दिन सबको शलवार कमीज़ पहनाऊँ। अभी मैंने शहीर को रेडी कर दिया है और ये देखें जी शहीर। वालेकुम सलाम। हाँ जी हाँ जी, और ये अनाया भी आ गई है स्कूल से। कैसी हो अनाया? और फ्राइडे वाले दिन मेरी मैं सबको शलवार कमीज़ बनाऊँ ताकि बच्चों को थोड़ा बहुत जुम्मे का पता चलना शुरू हो जाए। अभी अशर पढ़ने गया है जुम्मे की नमाज़ बाबा के साथ और मारिया इधर ही खेल रही है। अभी आपको उससे भी मिलवाती हूँ। मारिया मारिया मारिया, ये मारिया ने अपना कोई ड्रेस पड़ा हुआ है इसका, तो वो निकाल के अभी खेल रही है इसके साथ कि अभी पहनूंगी, लेकिन क्योंकि ये विंटर ड्रेस है इसलिए भी मैं इसको पहना नहीं रही। नो मारिया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। जा रही हूँ मैं किचन में क्योंकि आज मैं बनाऊंगी चपली कबाब और आपके साथ उसकी रेसिपी भी शेयर करूँगी। और हाँ जी, आज मैंने फ्राइडे वाला दिन मैं कोशिश करती हूँ कि कुछ मीठा भी बना लूँ। आज मैं बनाऊंगी डोनट्स और आपसे उसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी। चलिए जी, व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आप लोग जाके पहले जो मैंने पहले फ्राइडे से लाइक अभी व्लॉग स्टार्ट करने से पहले के जो मैंने क्लिप्स आप लोगों के लिए ले लिए थे वो आपसे शेयर करती हूँ, उसके बाद फिर आप लोग रेसिपी देखिएगा।
जुम्मे के दिन आ, मैं थोड़ा जल्दी उठ जाती हूँ क्योंकि जुम्मे के दिन थोड़ी पढ़ाई ज़्यादा करनी होती है। सूरह कहफ़, सूरह जुम्मा और छोटी छोटी आयात की मैं तिलावत करती हूँ। वैसे तो रोज़ कुरान पढ़ा जाता है लेकिन जुम्मे वाले दिन थोड़ा ज़्यादा पढ़ाई करनी होती है मुझे। उसके बाद मैं कुरान पाक पढ़ने के बाद मैं किचन में आ गई थी। किचन में रात को अमूमन सारा नीट एंड क्लीन करके जाती हूँ, लेकिन आ, मैं आज चूल्हा साफ़ करना शायद रात को भूल गई थी, इसलिए पहले आके मैंने सारा चूल्हा साफ़ किया। मैं बच्चों के लिए नाश्ता बनाने लगी थी। रात को मैं ब्रेड मंगवाना भूल गई थी। मेरे बच्चे नाश्ते में ब्रेड ही खाते हैं या वीकेंड पे नान चने वगैरह खाते हैं, तो वीक डेज़ में तो मैं इनको ब्रेड का ही नाश्ता अमूमन देती हूँ या दूध ले लेते हैं। तो यहाँ पे फिर मैं इनके लिए रोटी बनाई थी। मेरे बच्चे पराठा लाइक नहीं करते तो इसलिए फिर मैं इनके लिए सूखी रोटी बनाई थी। और साथ में मेरे पास कैनन्स के सीख कबाब पड़े हुए थे, तो मैंने बच्चों को रोटी के साथ वो दे दिया, तो बच्चों ने मतलब नाश्ता कर लिया था। यहाँ बच्चे आराम से बैठ के नाश्ता कर रहे थे। और साथ ही मैं नीचे हमारे के कपड़े ले आई थी। आज फ्राइडे था, उसको मैंने शलवार कमीज़ पहनाना था। ये शलवार कमीज़ मैं अलकरम स्टूडियो से लाई थी। ये मैंने सेल पे लिया था। ये ट्वेंटी एट फोर्टी फाइव इसकी एक्चुअल प्राइस थी, लेकिन सेल पे बहुत अच्छे रेट्स मिल गए थे और ये मुझे पड़ा था फोर्टीन ट्वेंटी फाइव का। शहीर बाहर गाड़ी चला रहा था अंकल आंटी जा रहे थे आज गाँव, क्योंकि फ्राइडे को अमूमन वो लोग गाँव जाते हैं, गुजरात जाते हैं, वो घूमने फिरने जाते हैं। तो इसलिए फिर वो लोग जा रहे थे उधर और हमारा भी बहुत दिल था गाँव जाने को, लेकिन बच्चे स्कूल गए हुए थे। तो वो फ्राइडे के अलावा जाते नहीं तो फिर हम लोग जा नहीं सकते। तो रेयर ही होता है कि हम लोग संडे को उनके साथ गाँव जाएँ। यहाँ मैं आपसे शेयर कर थी चपली कबाब की रेसिपी। ये मैंने ले लिया था हाफ़ के जी से ज़्यादा कीमा। ये मैंने पाँच से छः बड़े साइज़ के प्याज ले लिए थे, एक बड़ा टमाटर ले लिया था और ये सात आठ मैंने हरी मिर्चें ले ली थी। पहले मैंने प्याज को ग्राइंडर में डाल के अच्छी तरह चॉप कर लिया था। यहाँ पे प्याज चॉप हो रहा था और फिर प्याज को मैंने टोकरी में डाल के सिंक में रख दिया था ताकि उसका पानी निकल जाए। थोड़ा सा हाथ से प्रेस कर लें ताकि पानी अच्छी तरह निकल जाए। और फिर मैंने टमाटर और हरी मिर्चें ग्राइंडर में डालकर इनको थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया था। फिर मैं इनको कीमे में डाल दिया और साथ ही यहाँ पे मैं अब इसमें ऐड करने लगी थी सारे मसाले। इसमें मैंने डाला था सबसे पहले नमक। यहाँ पे सबसे पहले मैंने डाला था नमक। नमक का फर्स्ट पे जायका डालने मैंने वैसे दो से तीन चम्मच डाले थे। उसके बाद मैंने डालती थी ये लाल मिर्च। ये भी मैंने दो से तीन चम्मच डाले थे। अगर आप स्पाइसी ज़्यादा खाते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल लें, अगर कम खाते हैं तो थोड़ी लाइट कर लें। और फिर इसमें मैंने ऐड किया था जी गरम मसाला दो से तीन चम्मच थे ये भी। ये आप अपने कीमे की क्वांटिटी से बढ़ा या कम कर सकते हैं। दो चम्मच मैंने डाला था सूखा धनिया और फिर मैंने ये मैंने पीसे हुए सारे मसाले डाले थे और एंड में मैंने डाला था दो चम्मच पिसा हुआ अनारदाना। उसके बाद मैं अब इसमें ऐड करूँगी एक अंडा। अंडा जो होता है ना कबाबों को जुड़ने में मदद देता है, तो एक अंडा इनफ होता है। और फिर मैंने डाला था दो से तीन बड़े चम्मच बेसन के, ताकि ये आ, ये भी कबाबों को जुड़ने में मदद करता है। फिर अच्छी तरह मैंने सारा मसाला मिक्स कर लिया था और कबाब फिर मैंने साथ ही फ्राई पैन में डालना शुरू कर दिए थे। मैं कबाबों को साइज़ बहुत बड़ा नहीं रखती, मुझे लगता है कि वो उससे जल्दी कुक नहीं होते और कच्चे रह जाते हैं। और ये मेरे यहाँ पे कबाब रेडी हो गए थे, बहुत मज़े मज़े के बने थे। और ये साथ ही मैं आपसे शेयर कर रही हूँ यहाँ पे डोनट बनाने की रेसिपी। इसके लिए मैंने ले लिया था दो कप बाउल, दो सॉरी दो कप ले लिए थे मैंने मैदे के। उसमें मैंने एक पैकेट डाल दिया था यीस्ट का। इंस्टेंट यीस्ट आपको बेकरी से आसानी से मिल जाती है। और साथ ही इसमें मैंने ऐड किया था तीन चम्मच थी, थ्री टेबल स्पून ऐड किए थे मैंने पिसी हुई चीनी के। ये आप घर ग्राइंडर में इजीली पीस लेते हैं। और साथ ही मैंने इसमें एक अंडा डाला था और तीन चम्मच मैंने ये अनसॉल्टेड बटर था जो मैंने ऐड किया था। उसके बाद उसको मैंने अच्छी तरह गूंद के मैंने एक एयर टाइट बॉक्स में डाल, नीम गर्म पानी से मैंने इसको गूंदा था यहाँ पे, ठीक है जी। इसके बाद इसको मैंने एक एयर टाइट बॉक्स में डाल के दो घंटे के लिए रख दिया था। ये दो घंटे के बाद जब मैंने इसको खोला तो ये अच्छी तरह इसकी डो राइज़ हो चुकी थी। साथ ही मैंने फ्राई पैन में ऑयल डाल के गर्म कर लिया था।
और फिर मैंने इस डो को मैंने अच्छी तरह बेल के हाथ से ही मैंने इसको थोड़ा फैला लिया था। और अगर आपके पास सांचा है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो कोई भी थोड़ी बड़े साइज़ की प्याली लेके उससे शेप बना लेते हैं। ठीक है जी, शेप मैंने इस तरह बना ली, चूँकि मैं एक हाथ से कैमरा यूज़ करी थी इसलिए थोड़ी सी यहाँ पे ना मुझे मुश्किल हो रही थी बनाने में। और ये मैंने बॉटल की लिड लेके दरमियान में मैंने होल कर लिया था, उसको निकाल लिया। इस तरह आप ईज़िली शेप बना सकते हैं। उसके बाद मैंने इसको शेप को हाथ यहाँ से उठाया और फ्राई पैन में डाल दिया। पहले एक साइड आपने ब्राउन करनी है, फिर आपने दूसरी साइड ब्राउन करनी है, पर इसके लिए आंच आपने बहुत तेज़ नहीं रखनी, थोड़ी मीडियम सा फ्लेम रखना है। इसी तरह आप सारी शेप्स बना के उनको अच्छी तरीके से फ्राई कर लीजिए। ये देखिए कितना अच्छा कलर हो गया इसके दोनों साइडों पे। और यहाँ पे सारे डोनट्स मैं कर चुकी थी फ्राई और अब इसकी मैं सॉस प्रिपेयर करने लगी थी। ये मैंने डाला थे तीन चम्मच बटर फ्राई पैन में डाला था, उसमें मैंने पाँच से छः चम्मच दूध के डाले थे। और उसके बाद मैं इसमें अब दो चम्मच कोको पाउडर ऐड किया था मैंने। और उसके बाद मैंने इसमें हाफ़ कप जो था ना मैंने पिसी हुई चीनी डाल के इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया था। ये जब थोड़ा सा शाइनी शाइनी हो जाए, थोड़ी सी थिक हो जाए पेस्ट, तो आप चूल्हा बंद करके थोड़ा सा ठंडा करने के लिए इसको रख दें। उसके बाद ये मेरे पास थे स्प्रिंकल्स और चोको चिप। फिर मैंने बाउल में वो सॉस डाल के इसके अंदर मैंने इसको डोनट्स को डिप करना शुरू कर दिया। इस तरह मैंने सारे इनको डिप करके मैंने एक प्लेट में इनको मैंने रख लिया। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे और कितने खूबसूरत बने थे डोनट्स। इनके ऊपर मैंने गार्निशिंग कर ली थी स्प्रिंकल्स की और चॉकलेट चिप की।
आप ये डोनट्स की और चपली कबाब की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।